हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel md9education में। दोस्तों आज मैं आपको दो न्यूज़ बताने वाला हूँ, एक है गुड न्यूज़ और एक है बैड न्यूज़। गुड न्यूज़ में पहले आपको वीडियो के स्टार्ट में बता दूंगा और बैड न्यूज़ के लिए आपको पूरा वीडियो लास्ट तक देखना होगा। तो यहाँ पे जो हमारा रेगुलर Photoshop है उस रेगुलर Photoshop में अभी जनरेटिव फिल का ऑप्शन आ गया है और अभी आपको Adobe Photoshop beta का वर्जन की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी ये जो फीचर है ये Photoshop beta के बाहर आ गया है और जो हमारा रेगुलर Photoshop का जो वर्जन है अभी वो वर्जन 25 का कहलाएगा। और अभी जो Photoshop हम जो, अ, इंस्टॉल किया है वो है Photoshop 24। तो Photoshop 24 में जो वर्जन है स्टेबल वर्जन वो है 25। तो उस 25 वर्जन में कौन-कौन से ऑप्शन आ गए हैं, मतलब हमने, हमने जो पिछले वीडियो में बताया था Adobe Photoshop beta के जो भी फीचर है वो सारे फीचर अभी Adobe Photoshop के रेगुलर वर्जन में आ गए हैं। तो एक बार हम उस Photoshop को ऑन करते हैं, उसका स्प्लैश स्क्रीन किस तरह से दिखता है और किस तरह से ये जनरेटिव फिल, जनरेटिव एक्सपांड जो नया टूल है रिमूव टूल, वो किस तरह से रेगुलर Photoshop में काम करता है ये देखते हैं। तो यहाँ पे हम Photoshop को ऑन करते हैं, आप देख सकते हैं ये हमारा रेगुलर Photoshop है Adobe Photoshop 24। यहाँ पे मैं इस Photoshop को ओपन कर देता हूँ और आप इसका जो इंटरफेस है, मतलब इसका जो स्प्लैश स्क्रीन है वो आप देख सकते हैं, टाइगर थोड़ा सा जंगल वाला थीम है। तो ये सारे जो एक एक ऑब्जेक्ट है वो सारे जनरेटिव के, अ, माध्यम से तैयार किए गए हैं, उसका ये थीम है। तो यहाँ पे हमारा Photoshop ओपन हो गया है। यहाँ पे हेल्प में जाएंगे और आपको यहाँ पे एक बार दिखा देता हूँ अबाउट Photoshop. तो ये देख, देख सकते हैं ये अबाउट Photoshop ये रेगुलर वर्जन है और इसका जो रिलीज़ है ये 25 रिलीज़ है। यहाँ पे आपको कहीं पर भी Adobe Photoshop beta यहाँ पे नज़र नहीं आएगा, ठीक है। तो Adobe Photoshop में कौन-कौन से अभी नए फीचर ऐड हो गए ये हम यहाँ पे देखने के लिए कुछ इमेजेस यहाँ पे ओपन करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम इस इमेज पे आते हैं और यहाँ पे जो जनरेटिव फिल का जो ऑप्शन है वो किस तरह से वर्क करते हैं रेगुलर Photoshop में वो देखते हैं। तो यहाँ पे ये कंटेक्चुअल टेस्ट टास्क बार है, अगर आपको ये नहीं दिखाई दे रहा तो यहाँ से आप ऑन कर सकते हैं। अब यहाँ से मेरा ऑफ हो गया, मैं यहाँ से विंडोज़ में जाऊँगा और यहाँ से कॉन्टेक्चुअल टास्क बार इसको क्लिक करूँगा तो ये टास्क बार यहाँ पे आ जाएगा। आप इसको किसी भी जगह पे रख सकते हैं और वहाँ पे पिन कर सकते हैं। मैं यहाँ से पिन बार कर देता हूँ, यहाँ पे इसका पोजीशन पिन कर दिया। अभी हम जनरेटिव फिल का ऑप्शन यूज़ करेंगे, उसके लिए हम क्या करेंगे, लासो टूल लेंगे और आप यहाँ पे देख सकते हैं इस जगह पे मैं कुछ इस तरह से रफली सिलेक्शन करूँगा और यहाँ से ये सिलेक्शन कंप्लीट कर दूंगा। ये सिलेक्शन यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अभी हम यहाँ पे एक प्रॉम्प्ट लिखेंगे, जनरेटिव फिल पे जाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक प्रॉम्प्ट लिख देंगे ब्यूटीफुल लेक।
ठीक है, और यहाँ से हम इसको जनरेट कर देंगे। यहाँ पे कुछ समय लेगा, 10 से 12 सेकंड, और उस टाइम उस समय पे ये जनरेटिव फिल यहाँ पे काम करेगा। और साथ ही साथ आपको यहाँ पे प्रॉपर्टी पैनल में, ये प्रॉपर्टी पैनल आपको यहाँ पे दिखाई देगा, तो इस प्रॉपर्टी पैनल को मैं यहाँ पे रख देता हूँ। तो इस प्रॉपर्टी पैनल में आपको तीन वेरिएशन यहाँ पे दिखाई देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लेप का यहाँ पे इमेजेस बन के तैयार हो गया है। इसमें से आप इसको नेक्स्ट करके जो भी आपको अच्छा लगेगा वो आप यहाँ से रख सकते हैं। तो मुझे ये फर्स्ट वाला अच्छा लग रहा है, मैं चाहिए तो यहाँ पे इस लकड़ी को वापस से यहाँ पे सेलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ से वापस से जनरेटिव फिल कर देता हूँ और जनरेट। तो यहाँ पे ये लकड़ी भी यहाँ से चली गई है। अभी हम चाहिए तो यहाँ पे एक बेंच यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जैसे मैं इस तरह से कुछ सिलेक्शन करूँगा और यहाँ पे जनरेटिव में गार्डन बेंच लिख देता हूँ। तो यहाँ पे आपको जो भी वेरिएशन अच्छा लगेगा आप उसे यहाँ पे रख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से जनरेटिव फिल का जो ऑप्शन है यह हमारे रेगुलर Photoshop में आ गया है और हमने अभी देखा कि जनरेटिव फिल ये भी यहाँ पे सही तरीके से काम कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे हम देखते हैं कि ये हमारे पास एक इमेज है, हम इसको अभी एक जनरेटिव फिल के बाद एक नया अपडेट आया था जनरेटिव एक्सपांड, तो अभी हम इस इमेज को एक्सपांड करेंगे। तो एक एक्सपांड किस तरह से काम करते हैं ये भी देखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे लेयर पैनल में ये जो लॉक लॉक है इसको लॉक को हटा देंगे। जैसे इस लॉक को हटा देंगे तो आप यहाँ पे सी बटन दबाएंगे, सी मतलब क्रॉप। तो यहाँ पे हम क्रॉप जैसे करेंगे, आपको ऊपर यहाँ पे इसकी जो प्रॉपर्टी पैनल है ऊपर यहाँ पे आपको ट्रांसपेरेंट डिफ़ॉल्ट, मतलब अगर आप डिफ़ॉल्ट यहाँ पे रखेंगे तो जो भी आप यहाँ पे इस तरह से करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ट्रांस एरिया जो रहेगा वो ट्रांसपेरेंट ही रहेगा, ठीक है। कंट्रोल जेड करता हूँ। फिर दूसरा है यहाँ पे एक्सपांड, जो अभी जनरेटिव फिल के बाद का नया अपडेट है, और कंटेंट अवेयर फिल, और ये कंटेंट अवेयर फिल हमारा पुराना वाला ही फीचर है। तो अभी हम इस तरह से क्रॉप टूल सेलेक्ट करेंगे और मैं क्या करूँगा, इस तरह से इस जगह पे विदाउट शिफ्ट बटन प्रेस किए, यहाँ पर मैं जनरेटिव एक्सपांड करना चाहता हूँ। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, फील में जनरेटिव एक्सपांड क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे जनरेट। तो ये ऑटोमेटिकली जो ट्रांसपेरेंट एरिया है उस ट्रांसपेरेंट एरिया में वो जो भी इमेज है आने वाली वो वहाँ पे जनरेट कर देगा। तो यहाँ पे इमेजेस जनरेट हो गई है। आप इसमें जो भी आपको सही लगे उसको इस तरह से ले सकते हैं, ठीक है। तो इस इमेज को भी हम यहाँ से क्लोज कर देते हैं, जनरेटिव एक्सपांड भी इसमें आ गया है। यहाँ पे हम दूसरी इमेज देखते हैं, इसमें हम क्या करेंगे, और इस इमेज को मैं दोनों साइड से, मतलब लेफ्ट और राइट दोनों साइड से एक्सपांड करना चाहता हूँ। तो यहाँ से हम इसको लॉक लॉक हटा देंगे, फिर इसके बाद क्रॉप टूल सेलेक्ट करेंगे और जनरेटिव एक्सपांड फिल यहाँ पे जनरेटिव एक्सपांड करेंगे और इसको दोनों तरफ से यहाँ पे कुछ इस तरह अल्ट बटन प्रेस करके यहाँ पे स्ट्रेच कर देंगे, ठीक है। स्ट्रेच करने के बाद आप यहाँ से जनरेट पे क्लिक करेंगे तो ये जो भी खाली एरिया है उस खाली एरिया को वो एक्सपांड कर देगा। तो यहाँ पे भी तीन वेरिएशन आ गए हैं, आप इसमें से कोई भी जो पसंद आएगा उसे आप ले सकते हैं, ठीक है। तो समझो यहाँ पे ये इमेज ये मैंने यहाँ पे लिया और इन दोनों लेयर पैनल में इन दोनों लेयर का मैं एक स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ या फिर स्टैम्प विजिबल लेयर बना बनाता हूँ। कंट्रोल अल्ट शिफ्ट और ई बटन प्रेस करूँगा तो यहाँ पे एक, एक सेपरेटली एक फ्लैटन वाली इमेज यहाँ पे आ जाएगी। अभी हम यहाँ पे लेयर लासो टूल लेंगे, कुछ इस तरह से इस तरह से बीच का जो पोर्शन है इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे जनरेटिव फील, यहाँ पे मैं एक प्रॉम्प्ट लिख देता हूँ सनसेट, यहाँ पे सनसेट लिख देता हूँ, जनरेट करूँगा तो ये बीच में एक सनसेट वाला इमेज यहाँ पे ऐड कर देगा और थोड़ा सा थोड़ा सा ड्रामेटिक ये लुक इसमें आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सनसेट का भी इमेज इसमें ऐड हो गया है, जिससे इस इमेज में एक ड्रामेटिक लुक आ गया है, ठीक है। ये दो नंबर का भी सही, एक नंबर का भी सही है और यहाँ पे जो दो नंबर का ये भी सही है। तो इस तरह से जनरेटिव एक्सपांड भी यहाँ पे आ गया है। अभी हम चलते हैं यहाँ पे रिमूव टूल, जो हमारा नया टूल है। तो रिमूव टूल में एक नया अपडेट आ गया है। उसमें होता क्या है कि पहले पहले रिमूव टूल किस तरह से काम करता था कि जैसे कि अभी यहाँ पे मैं रिमूव टूल सेलेक्ट करता हूँ तो पहले रिमूव टूल में क्या होता था कि जब भी किसी सब्जेक्ट को या फिर किसी ऑब्जेक्ट को अगर हमें सेलेक्ट करना है तो उसे हमें पूरा सेलेक्ट करना पड़ता था। लेकिन ये जो रिमूव टूल का जो अपडेट आया है इसमें होगा क्या कि आपको सिंपल जो भी ऑब्जेक्ट को यहाँ से निकालना है उसके खाली एजेस पे आपको कुछ इस तरह से ब्रश चलाना है रिमूव टूल का, और जैसे ये ख़त्म हो जाएगा सिलेक्शन एजेस का तो यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली पूरा ऑब्जेक्ट जो अभी बचा हुआ है वो सेलेक्ट करने का वो भी यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जैसे मैं माउस का बटन छोड़ देता हूँ तो ये ऑटोमेटिकली वो जगह कैप्चर कर लेगा और पूरी तरह से वो रिमूव टूल से फिल कर देगा। अभी हमें क्या करना है कि यहाँ पे जो टिक मार्क है इसको हमें क्लिक करना है या फिर हम सीधा एंटर प्रेस कर सकते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे थोड़ा प्रोसेस हो जाएगा और जो भी हमें अनवांटेड ऑब्जेक्ट है वो यहाँ से वो निकल जाएगा। तो कुछ इस तरह से रिमूव टूल काम करता है। रिमूव टूल आप दूसरे दूसरी तरह से भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि अभी जैसे मैंने पूरा सिलेक्शन किया फिर उसके बाद एंटर प्रेस किया, लेकिन अगर आपको ऑटोमेटिकली करना है तो आप यहाँ पे रिमूव टूल को ऑन कर दो। Remove each remove after each stroke को अगर आप इसको ऑन करते हैं और यहाँ पे सिंपली जस्ट इस तरह से अगर लाइन ड्रॉ करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली वो वहाँ पे जो भी सिलेक्शन आपने किया है वो वहाँ से वो एरिया को रिमूव कर देगा। तो आपको वहाँ पे एंटर प्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आप मैनुअल तरीके से और ज़्यादा अच्छे तरह से काम कर कर सकते हैं तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इस तरह से इसको भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो इस तरह से भी आप रिमूव टूल को यूज़ कर सकते हैं। तो अभी चलते हैं यहाँ पे हम मैनुअल तरीके से रिमूव टूल यूज़ करेंगे। अभी यहाँ पे जो स्ट्रीट है, इस स्ट्रीट पे ये सारे जो पर्सनस है, ये सारे जो लोग हैं, इसको हमें रिमूव करना है और ये पूरा स्ट्रीट हमें क्लीन करना है। सिंपल है, हम एक एक सब्जेक्ट को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, जो भी अनवांटेड पार्ट है उसको हम यहाँ पे सेलेक्ट करते जाएंगे और एक बार सेलेक्ट होने के बाद हम सिंपल वहाँ पे जो टिक मार्क का जो ऑप्शन है उसको क्लिक कर देंगे या फिर हम सिंपल एंटर प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पे मैं एंटर प्रेस कर देता हूँ, ऑटोमेटिकली वहाँ से वो ऑब्जेक्ट को या फिर सब्जेक्ट को वहाँ से रिमूव कर देगा। ठीक है, अगर कोई यहाँ पे रह जाता है तो आप वापस से वहाँ पे वापस से एक बार रिमूव टूल यहाँ पे चलाएंगे और एंटर प्रेस करेंगे। ठीक है, तो इस तरह से ये रिमूव टूल का भी एक नया अपडेट आ गया है। तो इस तरह से ओवरऑल जो हमारा रेगुलर Photoshop है, Photoshop 24 और उसका जो वर्जन है 25, अभी इसमें Adobe generative fill, generative expand और रिमूव टूल का जो नया अपडेट है वो भी अभी आ गया है। तो अभी हम इस जो जो फीचर पहले Adobe Photoshop beta version में मिलते थे, अभी हम उसको स्टेबल वर्जन में यूज कर सकते हैं। तो अभी जैसे मैंने वीडियो के स्टार्ट में आपको बताया था कि एक बैड न्यूज़ है, तो बैड न्यूज़ ये है कि दोस्तों अगर आप एक नवंबर तक generative fill, generative expand use करते तो आपको Adobe कोई भी चार्ज नहीं करने वाला। लेकिन जैसे एक नवंबर चालू हो जाएगा तो आपको सब्सक्रिप्शन बेस्ड जो Photoshop यूज़ कर रहे हैं या फिर Adobe एक्सप्रेस यूज़ कर रहे हैं या फिर Adobe के कोई भी ऐसे सॉफ्टवेयर, मतलब ऐसे कोई ऐप्स जिसमें generative fill, generative expand या फिर जो जनरेटिव एआई के रिलेटेड जो भी ऑप्शन रहेंगी उसके लिए उसे यूज़ करने के लिए आपको क्रेडिट दिया जाएगा और वो क्रेडिट हर महीने में रिन्यू होता रहेगा। तो वो क्रेडिट किस तरह से काम करता है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको एक लिंक दे दी है, आप उस लिंक पे जाके उसको क्लिक कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे लिख दिया है, यहाँ पे लिखा है कि until November one twenty twenty three Creative Cloud, Adobe Firefly, Adobe Express, Adobe Stock paid subscriber want to be subject generative credit limit. मतलब उस उनके लिए एक नवंबर तक कोई भी क्रेडिट लिमिट नहीं रहेगा, लेकिन जैसे एक नवंबर स्टार्ट होगा credit limit will be apply. तो ये क्रेडिट लिमिट किस तरह से काम करेंगे, तो यहाँ पे हम देखते हैं कि क्रेडिट लिमिट मतलब एक क्रेडिट लिमिट जो भी आप यूज़ करेंगे, जैसे कि जनरेटिव फील्ड यूज़ किया तब भी एक क्रेडिट उसमें यूज़ होगा, या फिर जनरेटिव एक्सपांड का जो फीचर है आपने यूज़ किया उस पर भी एक क्रेडिट लिमिट यूज़ होगा, या फिर text to image, generative recolour, ठीक है। तो उस तरह से ये काम करेगा। और जैसे कि आप क्रिएटिव क्लाउड के जो भी प्लान है, समझो क्रिएटिव क्लाउड ऑल ऐप्स अगर आप लेते हैं तो उसमें आपको एक हज़ार क्रेडिट मिलेंगे। फिर उसके बाद अगर Adobe का कोई भी आप सिंगल ऐप लेते हैं, जैसे Illustrator, InDesign, Photoshop, Premiere Pro, After Effect, Audition, Animate, Adobe Dreamweaver, Adobe stock photography का वन टी बी का प्लान, तो उसमें आपको पाँच सौ क्रेडिट मिलेंगे। फिर उसके बाद अगर आप photography का प्लान यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि मैं खुद photography का प्लान यूज़ कर रहा हूँ, उसमें मुझे बीस जी बी मिलते हैं, तो वहाँ पे मुझे सब्सक्राइबर बिफोर एक नवंबर, मतलब एक नवंबर से पहले मैं यहाँ पे दो सौ पचास क्रेडिट यूज़ कर सकता हूँ। और सब्सक्राइबर आफ्टर नवंबर वन, मतलब मैं जो भी photography, मतलब जो भी photography का प्लान लेता है बीस जी बी का, उसको एक नवंबर के बाद खाली हंड्रेड क्रेडिट मिलने वाले हैं। साथ ही साथ यहाँ पे अगर कोई लाइटरूम का सिंगल ऐप यूज़ कर रहे हैं तो उसको भी सौ सौ क्रेडिट मिलने वाले हैं। और यहाँ पे जो InCopy, Substance three D collection, Substance three D texturing, Acrobat Pro अगर आप यूज़ करते हैं उनका एक सिंगल ऐप, तो आपको 25 क्रेडिट्स लिमिट मिल जाएंगे। तो इस तरह से। और दूसरा सवाल ये है कि अगर ये क्रेडिट लिमिट अगर ख़त्म होते हैं तो क्या होगा? तो अगर ये क्रेडिट लिमिट आपके ख़त्म हो जाते हैं तो आप उसको बाय कर सकते हैं। उसको बाय करने के लिए शायद उन्होंने four point ninety nine dollar ऐसा कुछ तो रखा है, मतलब इंडियन रुपीज़ में फोर हंड्रेड के आसपास आप उसको बाय कर सकते हैं। मतलब जो हर महीने में आपको जो क्रेडिट मिलते हैं वही क्रेडिट्स आपको मिलेंगे। लेकिन मेरे ख्याल से अगर मैं यहाँ पे क्रिएटिव क्लाउड का अगर मैं photography का प्लान भी यूज़ करता हूँ तो सौ क्रेडिट मेरे लिए बहुत बहुत हो गए। अगर इनकेस ये सौ क्रेडिट भी उसी महीने में ख़त्म होते तो इसका मतलब ये नहीं को ये नहीं होगा कि वो जनरेटिव फिल या फिर जनरेटिव एक्सपांड काम नहीं करेगा, काम करेगा, लेकिन उसमें टाइम का लिमिट और बढ़ेगा। मतलब उसमें जैसे कि अभी एक इमेज को जनरेट करने में दस से बारह सेकंड जाते तो उसमें और थोड़ा समय लग सकता है, और जैसे ये एक महीना खत्म होता है तो वापस से आपके वो सारे क्रेडिट रिन्यू हो जाएंगे। तो ये था आपके लिए बैड न्यूज़। तो इस तरह से आज के इस वीडियो में हमने आज देखा कि Adobe Photoshop 24 वर्जन में जो रेगुलर वर्जन है उसमें हम generative fill, generative expand और रिमूव टूल का नया अपडेट यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आज के इस वीडियो में हमने देखा कि जो Adobe Photoshop का 24 का जो रिलीज़ है, जो 25 वर्जन है, उसमें हम जनरेटिव फिल, जनरेटिव एक्सपांड और रिमूव टूल का नया अपडेट यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में अगर आपको कुछ भी इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना, हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, सब्सक्राइब करो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।